हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों, इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने इलाहाबाद बैंक के अकाउंट में Mobile banking कैसे activate कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस video में हम आपको बताएंगे कि आप अपने बैंक अकाउंट में बहुत ही आसानी से Mobile banking activate कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा कि किस तरह से आप अपने इलाहाबाद बैंक अकाउंट में Mobile banking activate कर सकते हैं। तो फ्रेंड, Mobile banking activate करने से आप अपने मोबाइल से ही अपने बैंक को हैंडल कर सकते हैं फ्रेंड। तो किसी को पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं या आप DTH mobile recharge जो भी करना होता है आप कर सकते हैं फ्रेंड अपने मोबाइल से ही। तो फ्रेंड, video को शुरू करते हैं। video को शुरू करने से पहले फ्रेंड आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे YouTube channel पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो फ्रेंड चलिए video को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड, इसके लिए आपको Mobile banking एप्लीकेशन की जरूरत पड़ती है। तो इसके लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना होगा। प्ले स्टोर पे जाने के बाद फ्रेंड यहाँ पे सर्च करना होगा Allahabad empower. तो यहाँ पे देख सकते हैं इलाहाबाद अपने बैंक का नाम लिख दीजिए, एम पावर भी लिख सकते हैं, एम पावर। तो यहाँ पे इलाहाबाद बैंक, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं Mobile banking. तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं Allahabad bank empower, empower भी आप लिख सकते हैं तब भी आ जाएगा। तो यहाँ पे आप पूरा डिटेल भी लिख सकते हैं इलाहाबाद एम पावर। तो यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका है। मैं इसको इंस्टॉल कर लिया हूँ, यहाँ से ओपन दिखा रहा है तो इसे मैं ओपन कर दे रहा हूँ। आप लोग भी इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो ओपन कर दे रहा हूँ। ओपन करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से ओपन हो रहा है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं अलाउ कर दीजिए। अगर अलाउ नहीं करेंगे तो ये एप्लीकेशन वर्क अच्छे से नहीं करेगी। तो यहाँ पे फिर से अलाउ कर दे रहा हूँ और उसके बाद फिर से यहाँ पे अलाउ, तो अलाउ कर दिया। अलाउ करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ सर्चिंग कर रहा है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे जो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इसके लिए देखिए रजिस्ट्रेशन के लिए इंटरनेट बैंकिंग और डेबिट कार्ड, तो आप किससे करेंगे। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग है तो आप इंटरनेट बैंकिंग से कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट बैंकिंग नहीं है तो डेबिट कार्ड पर क्लिक कर दीजिए। तो डेबिट कार्ड पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर मोबाइल नंबर, ऊपर देखिए यहाँ पे रजिस्टर मोबाइल नंबर, उसके बाद एंटर अकाउंट नंबर, आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद यहाँ पे लास्ट 6 डिजिट ऑफ कार्ड, जो आपका जो ATM card है उसका जो अंतिम का 6 अंक है उसको यहाँ पे डालना होगा, और एक्सपायरी मंथ और यहाँ पे ईयर। तो यहाँ पे उसके बाद यहाँ पे आपको एग्री वाले पर भी यहाँ पर टिक मार्क लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे जल्दी जल्दी मैं सब कुछ फिलअप कर दे रहा हूँ। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर मोबाइल नंबर डाल दिया, उसके बाद अकाउंट नंबर, उसके बाद यहाँ पे जो लास्ट 6 डिजिट है यहाँ पे डाल दिया जो कार्ड का है, एक्सपायरी मंथ और ईयर डाल दिया। उसके बाद यहाँ पे I agree, यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन है तो इस पे आपको चेक मार्क लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पे लगा दीजिए। उसके बाद सबमिट पर क्लिक कर दे रहा हूँ।
सबमिट पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं कुछ प्रोसेस हो रहा है। उसके बाद एक OTP आएगी आपके मोबाइल पर, जो रजिस्टर मोबाइल रहेगा। तो यहाँ पे मेरे मोबाइल पे अभी OTP नहीं आया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड मोबाइल पे OTP आ चुका है। तो फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं OTP डालना होगा, OTP आपके मोबाइल पर ही सेंड होगा। तो फ्रेंड एक प्रॉब्लम है यहाँ पे मैं बता दे रहा हूँ कि जो भी आपका मोबाइल नंबर है वो सिम आपके मोबाइल में लगा होना चाहिए, तभी वो ऑटो डिडक्ट। देखिए यहाँ पे लिखा है note OTP will be auto populated in your screen. तो यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। अगर आपके मोबाइल में लगा रहेगा तो तुरंत यहाँ पे आपको भरने की जरूरत नहीं है, ऑटोमेटिक यहाँ पे आके कंफर्म हो जाएगा OTP। तो फ्रेंड ये वाला नंबर मेरे पास नहीं है इसलिए यहाँ पे नहीं हो पा रहा है। तो फ्रेंड मैं आपको पूरा प्रोसेस नहीं करके दिखा पाऊंगा कि उसके लिए सॉरी। तो फ्रेंड मैं बता दे रहा हूं कि आपका जो भी नंबर होगा आप अपने मोबाइल में लगा लीजिएगा, उसके बाद ये प्रोसेस कीजिएगा। करने के बाद यहाँ पे आपका OTP जो आएगा वो यहाँ पे ऑटो जनरेट हो जाएगा। उसके बाद आपका जो Mobile banking है वो एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद आप जो भी अगर ट्रांजेक्शन करना चाहते हैं आप ट्रांजेक्शन भी कर सकते हैं, मोबाइल रिचार्ज चाहे जो भी करते हैं आप किसी और बैंक के Mobile banking में, वो पूरा प्रोसेस इसमें आ जाएगा। पूरा सब कुछ आप कर सकते हैं, अपने बैलेंस को इंक्वायरी कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, किसी फ्रेंड के पास किसी भी बैंक में पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड आशा करता हूं कि video आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और मेरे YouTube channel पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आपके मन में कोई भी डाउट या क्वेश्चन हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर दीजिएगा। Thanks for watching my video.
Running, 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 running. You can't keep running, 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 running away, running away. Running, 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 running. You can't keep.